uttar pradesh के prayagraj में बहुजन समाज पार्टी के विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह umesh pal और उनके गनर की शुक्रवार को धूमनगंज थाने से लगभग 200 मीटर की दूरी पर ताबड़तोड़ गोलियां और बम मारकर हत्या कर दी गई। उमेश की हत्या में नामजद पूर्व सांसद माफिया अतीक अहमद से prayagraj कमिश्नरेट पुलिस पूछताछ करेगी और अतीक को गुजरात की साबरमती जेल से रिमांड पर लाने की तैयारी में है, ताकि उससे गहन पूछताछ की जा सके। बता दें, अतीक को गुजरात से यूपी लाना उसके करीबियों की नींद उड़ा सकता है। वहीं इस वारदात को अंजाम देने वाले शूटरों की आसपास के 12 से ज्यादा जिलों में तलाश की जा रही है। माफिया अतीक अहमद के अलावा एसटीएफ माफिया मुख्तार अंसारी गिरोह के शूटरों की गतिविधियों के बारे में भी पता लगाने में जुटी है। वहीं जेल में बंद मुख्तार अंसारी के करीबियों को भी खंगाला जा रहा है। अतीक के भाई अशरफ, बेटे उमर आदि से जेल में बीते दिनों मिलने आए लोगों का भी ब्यौरा जुटाया जा रहा है। बता दें, एडीजी एसटीएफ अमिताभ यश लगातार पूरे ऑपरेशन की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। जिस तरह से umesh pal पर हमला हुआ, एसटीएफ का शक मुख्तार अंसारी के शूटरों के अलावा गुड्डू मुस्लिम पर गहराता जा रहा है। वहीं आपको बता दें, खुलताबाद क्षेत्र के चकिया स्थित माफिया अतीक अहमद के घर के पास हमले में इस्तेमाल की गई क्रेटा कार को पुलिस ने शनिवार को एक खाली प्लॉट से बरामद किया है। इसी कार से आकर शूटरों ने umesh pal पर हमला किया था। पुलिस ने कार के इंजन के चेचिस नंबर के आधार पर जांच शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि उस पर नकली नंबर लगाया गया था। पुलिस को सूचना मिली थी कि माफिया अतीक अहमद के घर के पास एक खाली प्लॉट में सफेद रंग की क्रेटा कार खड़ी है। यह वही कार थी जिसमें सवार होकर शूटर umesh pal की हत्या करने आए थे। सूचना पर पुलिस ने तुरंत दबिश दी। अतीक के घर के पास से कार बरामद कर ली गई। बता दें, कार पर नंबर फर्जी लिखा था, इस कारण इंजन और चेचिस नंबर से जांच की जा रही है। जिस व्यक्ति के प्लॉट में कार खड़ी थी, पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है। बता दें, इससे पहले पुलिस ने माफिया अतीक अहमद के घर पर क्रेन भेजकर सभी कारों को उठवा लिया था। अतीक के घर पर कई थानों की फोर्स पहुंची थी। क्रेटा, फॉर्च्यूनर तथा एक अन्य कार को क्रेन से उठवाकर थाने लाया गया था। सभी गाड़ियों की फोरेंसिक टीम ने जांच भी की। umesh pal की हत्या के बाद शासन ने एडीजी एसटीएफ अमिताभ यश को prayagraj भेजा है। शूटरों को पकड़ने और आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए जो टीम बनाई है उसे अमिताभ यश लीड कर रहे हैं। पुलिस कमिश्नर समेत जिले के आला अफसर एडीजी एसटीएफ के साथ शनिवार को बैठक भी की। बता दें, एसटीएफ लखनऊ और prayagraj की टीमों ने आज कई जगह दबिश दी। एसटीएफ और एसओजी ने शनिवार रात मुस्लिम बोर्डिंग हॉस्टल में छापा मारकर 3 युवकों को उठाया है। माना जा रहा है कि माफिया अतीक अहमद के करीबी गुलाम के तीनों युवक गुर्गे हैं। तीनों लगातार गुलाम के संपर्क में थे। शनिवार रात मुस्लिम बोर्डिंग हॉस्टल में छापा मारा तो वहां हड़कंप मच गया, लेकिन पुलिस की भारी संख्या देखकर शांत रहे। तीनों युवकों को पकड़कर अज्ञात स्थान पर ले जाया गया। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।